ससुराल के टकड़ों पर पढ़ने वाला घर जमाई जिसकी ओकाद एक कुत्ते से भी बत्तर थी कि ऐसे सहर के सारे अमीर लोग उसके कदमों पर नाक रगणने के लिए मजबूर हो गए पता नहीं कौन सा पाप किया था मैंने जो कल तक मेरे घर का नौकर था उसी दो कोड़ी की इंसान से मेरी शादी करवा दी गई सादी चाय जैसे भी हो रीवा पर अब मैं तुम्हारा पती हूँ तुम मुझसे ऐसे इती बत्ते मिजी से कैसे बात कर सकती हो पती? माई फुट! तुम्हारी अवकाद मेरे कुट्टा बनने की भी नहीं है जाओ दफा हो जाओ और जाकर मेरे कपड़े प्रेस करो मुझे आफिस के लिए लेट हो रहा है आरूश कपूर एक गरेव इंसान था उसके पास कोई नौकरी नहीं थी रीवा के पिता ने उसको घर में साथ सफाई रखने के लिए रख लिया था एक रात मिस्टर वरूण मलेक आरूश के पास आकर हाँ चोड़ कर उससे बोले मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूँ आरूश मेरे बेटी रीवा से साधी कर लो ये आप क्या कह रहे हैं मैं आपके घर में नौकर हूँ मैं अपने ही मालकिन से कैसे साधी कर सकता हूँ ये एक बाप की मिन्द समझ लो या भीक पर तुम्हें मेरी बेटी से साधी करनी ही होगी तभी मिस्टर वरूण ने आरूश से कुछ ऐसा कहा जिससे सुनकर आरूश को साधी करनी ही पड़ी रीवा एक बिजनेस वोमेन थी पर वो अपने पापा की कोई भी बात नहीं टालती थी उसने साधी करने के लिए लाख मना किया पर मिस्टर वरूण कहां किसी की सुनने वाले थे और जब अजस्ती आरूश और रीवा की साधी करवा दी साधी की रात जब आरूश रीवा की कमरे में गया तो रीवा गुस्से से भरी बैठी हुई थी आरूश को धेक उसे जलील करते हुए भोली ओ तो मिस्टर पती देव मेरे साथ सुहाग रात मनाने आये हैं राइट? नहीं रीवा ऐसी बात नहीं है पर अब तुम मेरी पत्नी हो तो मुझे इसी कमरे में रहना पड़ेगा ना ओ शाट आप ऐसी क्या पट्टी पढ़ाई तुमने मेरे पिताजी को जो तुम जैसे गवार को मेरे पल्लू से बान दिया जानते हो मेरा खर्चा कितना है? मुझे कैसी लाइफ जीने की आदत है? और तुम? तुम्हारी आउकात क्या है? इस घर में और मेरी जंदगी में हमारे इस बंगले में जाडू पोचा करके कितना मिलता है तुम्हें एक महीने का? मुश्किल से 6000 उसमें तुम मुझे खुश रखोगे? तुम्हारा गुस्सा जायज है रिवा मैं कोशिश करूँगा कि मैं तुम्हें खुश रख शट यो माउथ बक्वास बंद करो अपनी उधर कोने में जमीन पर कपड़ा डालो और सो जाओ और रही बात मेरे नस्दीक आने की या मुझे छूने की तो सोचना भी मत इतनी आउकाद नहीं है तुम्हारी इतना बोल रिवा बैट पर लेट कर सो जाती है और आरुस एक जमीन पर कोने पर सोचाता है इस बात को एक साल बीद गया था इस बीच एक हाथसे में मिस्टर वरुन भी चल बसे पर इस शादी ने जैसे की आरुस की जिन्दगी पूरी बदल के ही रख दी इस एक साल में ना तो रिवा ने आरुस को करीब आने दिया और ना ही उसे कभी इज़द दी आरुस को हर रोज जलील होना पड़ता था कभी रिवा तो कभी अपने सास मदू मलिक के ताने सुनने पड़ते थे वो घर का जमाई बन गया था पर वो अभी भी गर के नौकरों वाले ही काम करता था आज सुभे भी जब आरुस रूम से बाहर आया तो मदू के साथ उसकी कुछ दोस्ते बैठी हुई थी मदू उसे नफरत से देखते हुए बोली इधर आओ जरा देखो मेरे पैर में बहुत दर्द है जरा दबा दो अच्छे से पर मम्मी ची इनके सामने तो अब तू सिखाएगा मुझे कि कब क्या बोलना है चुपचाब पैर दबा आरुस चुपचाब अपने उसास के पैर दबाने लगता है तब ही वो औरत जिसका नाम नीना था बोल पड़ी कमाल करती है मधू ये लड़का तो तेरा दामाद है तो इससे नौकरो वाले काम क्यों करवाती है दामाद अरे वो तो पता नहीं कौन से बुरे कर्म किये थे जो इस भिखारी जैसा लड़का रिवा के गले पड़ गया अब नौकर है तो नौकरों वाले काम तो करेगा अब इसकी इतनी आउकाद तो है नहीं कि एक अच्छी नौकरी ढूंड कर मेरी बेटी को एक तौफा भी दे सके वैसे बोलता तू सही रही है मदू शहर के सारे लड़के तेरी रीवा के पीछे पागल थे पता नहीं वरुन भाई साब को इसमें क्या दिग गया ये सब जैसे जहर बनकर आरुस में घुल रहा था पर कुछ बोला नहीं क्यूंकि ये आज की नई बात नहीं थी ये जिल्लत सैना तो उसका रोज का काम हो गया था तभी रीवा वहां ब्लैक शॉट टॉप बहन कर वहां आती है वो काफी खुबसूरत भी लग रही थी उसे देखके एक प्यार भरी सी स्माइल आरुस के होटो पर भी आ गई एक रीवा ही तो थी जिसे देखकर वो सब भूल जाता था तभी रीवा आरुस से रूखी आवाज में बोली सुनो आज मेरे ड्राइवर की तब्यट ठीक नहीं है तुम मुझे ओफिस ड्रॉप कर दो ठीक है चलो ये लो मेरा पर्स और मेरी कुछ फाइल्स रीवा उसके हाथ में फाइल थमाकर किसी बॉस की तरह चलने लगती है और आरुस एक ड्राइवर की तरह उसके पीछे पीछे फिर भी आरुस खुश था और अपने मन में बोला काम सही सही पर दो पल का तुमारा साथ तो मिला आरुस रीवा के ओफिस के गेट के सामने गाड इसे उतरने लगता है तो रीवा उससे टोकते वे बोली एक मिनिट आरुश ये मेरा ओफिस है और तुम जैसे फटीचर मेरे ओफिस में अलाउड नहीं है वैसे भी कोई तुम्हें मेरा पती समझ कर मजाक उड़ाए ये मैं हरगिस नहीं चाहूंगी पर रीवा मैं तुमको छोड़ देता हूँ ना अंदर तक तुम्हारे इतने सारे फाइल्स तुम्हें एक बार में समझ नहीं आता जाओ दफा हो जाओ वैसे भी कल मेरी बर्दे पाटी है मैं नहीं चाहती कि वो खराब हो जाए तो घर जाओ और अच्छे से सापसफाई करो इतना बोल कर रीवा अंदर चली जाती है आरुस की आँखे दुख से नम हो जाती है पर रीवा के बर्डे का सुनकर उसकी होट मुस्कुरा उठे तुम्हारा बर्डे सुना कैसे जा सकता है देखना कल का दिन तुम्हारा बहुँत special होगा इतना बोल आरुस किसी को कॉल करता है रीवा जैसे ही आफिस पहुची उसकी असिस्टेंट टीना बोली माम, मिस्टर नकुल बजाज, इस शहर के टॉप फाइब बिजनसमेन में से एक है वो आपसे परसनली मिल ले आए है क्या? नकुल बजाज? जिनका हीरो का बिजनस है, वो खुद मुझ से मिल ले आए है क्या तुम सच कह रही हो? येस माम, वो आपकी केबिन में आपका इंतजार कर रहे है जैसे ही रिवा अपने केबिन में पहुची, तो नकुल बजाज को देखती रह गई वो ब्लू कलर के टोप पी शूट में था, वाइट शट पहने देखने में बड़ा ही हैंसम लग रहा था तभी नकुल ने कुछ ऐसा बोला जिसे सुनके रिवा के पाउं तरने जमीन खिसक गई ऐसा क्या बोला नकुल बजाज ने? जिसे सुनकर रिवा के हो सुड़ गए आखिर क्यों एक अमीर आद्मी ने अपनी बेटी के साधी करवाई एक नौकर से? और ऐसा क्या कहा मिस्टर बरुन ने आरुस से? जिसे सुनकर आरुस ने साधी के लिए हाँ बोल दिया क्यों आरुस इतनी जिल्लत बरी जिन्दगी जी रहा था? क्या है इसका गहरा राज जो सब से छिपा हुआ है? और क्या होने वाला है रीवा के बदे पाटी में? या रुस रीवा को कर पाएगा खुश? या और एक बार भरी मैं फिर में जलील हो जाएगा? इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए देखें My Billion Husband का एपिसोड 2 हमारे यूटूब चैनल डर की दस्तक पर थैंक्स पर वाचिंग